हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। जब भी पाकिस्तान भारत के बारे में कुछ कहता है या भारत पाकिस्तान के बारे में कुछ कहता है तो अधिकतर बार हम नेगेटिव स्टेटमेंट का ही इस्तेमाल करते हैं। वजह बहुत ही साफ है कि पाकिस्तान और भारत के बीच में संबंध अच्छे नहीं है, या हम ऐसे कह सकते हैं कि जब से पाकिस्तान भारत से अलग हुआ है तब से भारत और पाकिस्तान के बीच में शायद ही कोई ऐसा महीना गया होगा जहां पे हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान और भारत के रिश्ते सुधर रहे हैं। पाकिस्तान और भारत के रिश्ते खराब इसलिए भी है क्योंकि पाकिस्तान में कभी भी कोई स्टेबल गवर्नमेंट नहीं रहा। पाकिस्तान में सबसे पहला जो इलेक्शन होता है, यानी कि जो आम चुनाव होता है, वो 1970 में होता है और लगभग लगभग पाकिस्तान को अपने कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान को लिखने में 6 से 7 साल का इनको वक्त लग गया था। इनफैक्ट पाकिस्तान के जो रिलेशन है वो सिर्फ खराब भारत के साथ ही नहीं है, बल्कि इनके जितने भी पड़ोसी मुल्क हैं सभी के साथ इनके रिलेशन खराब है। रिसेंटली पाकिस्तान के foreign affairs minister Ishaq Dar ने एक स्टेटमेंट दिया जहां पे वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान भारत के साथ दोबारा trade को शुरू करने के लिए वो सीरियसली सोच रहे हैं। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि जब पाकिस्तान और भारत के बीच में व्यापार हो रहा था तो दोनों में कौन से देश को इससे फायदा हो रहा था। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। सो, पाकिस्तान के foreign affairs minister Ishaq Dar ने 23 मार्च को London में एक इंटरव्यू दिया या, या कह ले कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो ये कहते हैं कि वो बहुत ही सीरियसली भारत और पाकिस्तान के बीच में व्यापार को शुरू किया जाए इसके बारे में वो सोच रहे हैं। और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि वो बहुत सारे जो स्टेक होल्डर्स हैं, यानी कि जो बिजनेसमैन हैं जो भारत और पाकिस्तान के trade से जुड़े हुए हैं, Ishaq Dar उन लोगों से भी मिलते हैं और उनके जो ओपिनियन है, विचार है, उनको लेते हैं। तो उसके बाद ये मालूम पड़ता है कि Ishaq Dar काफी ज्यादा इंटरेस्टेड हैं कि भारत और पाकिस्तान के बीच में रिश्ते को सुधारा जाए और उसके लिए वो ये चाहते हैं कि व्यापार को कम से कम शुरू किया जाए। एक बात मैं यहाँ पे बहुत ही साफ कर दूं कि ये जो इंटरव्यू है इसको छापा है Dawn अखबार ने। Dawn एक पाकिस्तान का इंग्लिश न्यूज़पेपर है जो कि काफी फेमस है। इसी के थ्रू एक चीज और मालूम पड़ता है कि भारत के द्वारा जो सामान है वो अभी भी पाकिस्तान पहुंच रहा है, लेकिन पहले क्या था कि पाकिस्तान और भारत के बीच में जो व्यापार था वो नॉर्मली attari border से होता था, लेकिन अभी जो व्यापार हो रहा है वो आपका वाया Dubai या वाया Singapore हो रहा। तो कहने का मतलब है कि अगर दो देशों के बीच में व्यापार अगर डायरेक्टली होता है तो जो कॉस्ट होता है ट्रांसपोर्टेशन का वो कम हो जाता है, लेकिन जितना ज्यादा यहाँ पे थर्ड पार्टी का इन्वॉल्वमेंट होता है उतना ही ज्यादा जो कॉस्ट होता है ट्रांसपोर्टेशन का वो बढ़ जाता है। इसी के साथ मैं एक चीज और भी आप लोगों को बताना चाहता हूं कि एक चीज मैं बहुत ही साफ कर दूं कि जिस तरीके से भारत का सामान पाकिस्तान पहुंच रहा है वाया Singapore और Dubai, वैसे ही बहुत सारे अभी भी भारत में खास करके इलेक्ट्रॉनिक्स जो सामान है वो मेड इन चाइना है और वो पहुंच रहा है वियतनाम या किसी थर्ड कंट्री का इस्तेमाल करके। भारत में चाहे आप जिस भी शहर के हों, आप अपने लोकेलिटी में किसी भी इलेक्ट्रॉनिक मंडी में आप चले जाएं तो आपको रियलिटी मालूम पड़ जाएगा कि अभी भी भारत में बढ़ चढ़कर मेड इन चाइना का सामान जो है वो इंपोर्ट हो रहा है और वो पहले से महंगे कीमत पे मिल रहा है हमें, क्योंकि इसको लेके अभी भी जो गवर्नमेंट ऑफ India या जो हमारे स्टेट गवर्नमेंट है वो जो इनिशिएटिव लेना चाहिए वो इनिशिएटिव अब तक हम ढंग से लिए नहीं। एक जो सबसे बड़ा दिमाग में सवाल आ सकता है कि आखिर में भारत और पाकिस्तान के बीच में व्यापार बंद क्यों हुआ, तो इसके पीछे का दो सबसे बड़ा वजह थे। एक तो था कि 14 फरवरी 2019 को हमारे सीआरपीएफ के कॉन्वॉय में अटैक होता है, जिस अटैक की जिम्मेदारी जैश ए मोहम्मद जैश ए मोहम्मद जो कि एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि कहने की बात नहीं है कि पाकिस्तान इसको संरक्षण देता है, इस अटैक में भारत के 40 सीआरपीएफ पर्सनल की जान चली जाती है, यानी कि वो वीर गति को प्राप्त होते हैं और बहुत सारे हमारे सीआरपीएफ के जवान घायल होते हैं। जब ये अटैक हुआ था भारत में तो शायद ही कोई ऐसा एरिया होगा भारत में जो इस अटैक के बाद दुखी नहीं थे और वो पाकिस्तान के साथ सभी रिश्ते को तोड़ना ना चाहते हों। उसके बाद एक घटना घटता है फिर जब अगस्त 2019 में जब गवर्नमेंट ऑफ India आर्टिकल 370 को जम्मू एंड कश्मीर से हटाते हैं। उसके बाद क्योंकि पाकिस्तान जम्मू एंड कश्मीर को बहुत सालों से क्लेम करता हुआ आ रहा है कि जम्मू एंड कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है, अब ये कहने की जरूरत नहीं कि पाकिस्तान खुद के देश को तो संभाल नहीं पाता है और वो किस बेसिस पे जम्मू एंड कश्मीर को क्लेम करता है ये शायद वही बता पाएंगे। उसके बाद क्या होता है, क्योंकि दो मेजर घटना घट जाते हैं, एक तो हमारे सीआरपीएफ के कॉन्वॉय पे अटैक होता है और दूसरा जो पाकिस्तान के एस्टैब्लिशमेंट था या उनकी जो सरकार थी उनको ये दिखाना था कि पाकिस्तान काफी एक स्ट्रांग देश है और एज अ रिजल्ट क्या होता है कि दोनों देशों के बीच में जो रिलेशन है वो काफी खराब हो जाते हैं। उसके बाद एक और घटना घटता है, उसमें क्या होता है कि भारत जो पाकिस्तान के द्वारा जो कुछ भी सामान भारत इंपोर्ट हो रहा था उसमें हम 200% का टैरिफ को बढ़ा देते हैं और साथ में भारत पाकिस्तान का जो मोस्ट फेवर्ड नेशन का स्टेटस है उसको भी भारत रिवोक कर लेता है। अब ये मोस्ट फेवर्ड नेशन का नेशन का मतलब क्या होता है, तो क्योंकि भारत और पाकिस्तान दोनों वर्ल्ड trade ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर हैं, तो वर्ल्ड trade ऑर्गेनाइजेशन का एस्टैब्लिशमेंट के पीछे का कुछ वजह है वो ये है कि वो ये कोशिश करता है कि दुनिया में जो व्यापार हो वो ट्रांसपेरेंट हो, किसी भी तरीके का कोई बायसनेस ना हो। तो क्योंकि मोस्ट फेवर्ड नेशन को अगर हम बहुत ही सिंपल शब्दों में समझें तो फॉर एग्जाम्पल अगर पाकिस्तान भारत को कोई अगर मसाले अगर भेज रहा था और वो मसाले अगर भारत में भी अवेलेबल है तो सपोज that अगर उस मसाले पे हम 5% का जीएसटी चार्ज करते थे तो पाकिस्तान के द्वारा भी जो मसाले भारत में आ रहे थे उस पर भी हम सिर्फ 5% का ही जीएसटी वसूल करते हैं। कहने का मतलब है कि इंपोर्ट ड्यूटी तो ऑफकोर्स हम लेते हैं, लेकिन अगर वो सामान भारत आता तो किसी भी तरीके का उस सामान के साथ कोई भेदभाव नहीं होता। ये एक बहुत ही सिंपल डेफिनेशन है मोस्ट फेवर्ड नेशन का, हालांकि ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ा टॉपिक है। तो बैक टू बैक बहुत सारे ऐसे घटना घट जाते हैं जो कि भारत को ये मजबूर करता है कि वो पाकिस्तान के साथ व्यापार को बंद कर दें। क्योंकि पाकिस्तान में कभी भी कोई स्टेबल गवर्नमेंट रही नहीं तो पॉलिसीज वहां पे कौन बनाएगा इसके बारे में कोई फिक्र कभी किसी को रहा नहीं। हालांकि ये हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से काफी अच्छी बात है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी बैंकरप्ट है या डिक्लाइन कर चुकी है, क्योंकि जहां पाकिस्तान की इकोनॉमी अच्छी होगी पाकिस्तान कहीं ना कहीं टेररिज्म को वो बढ़ाना शुरू कर देगा या बढ़ चढ़ के दुनिया टूरिज्म को प्रमोट करते हैं, वहीं पाकिस्तान टेररिज्म को प्रमोट करते हैं। वहीं अगर आप डेटा को कंपेयर करें तो आपको मालूम पड़ेगा कि भारत और पाकिस्तान के बीच में जब व्यापार हो रहे थे तो भारत ज़्यादा वैल्यू का सामान भेज रहा था और पाकिस्तान कम वैल्यू का सामान भेज रहा था। तो इन अ वे ये हमारे लिए एक बेनिफिशियल bilateral trade था। हालाँकि फिर भी दो देशों के बीच में जितना वैल्यू का सामान एक्सचेंज होना चाहिए था उतना वैल्यू का सामान एक्सचेंज हो नहीं पा रहा था। लेकिन उसके बावजूद क्या था कि जो सबसे ज़्यादा जो इम्पैक्ट हुआ ये हमारे पंजाब, हिमाचल और जम्मू कश्मीर के व्यापारी लोग पे ही हुआ। उसके बाद Bharat as an responsible country हमारे द्वारा बहुत बार ऐसे अटेम्प्ट किए गए हैं जहां पे हम लोगों ने ये प्रयास किया कि पाकिस्तान के साथ हमारे रिश्ते अच्छे हो जाएं ताकि जो भी बॉर्डर के आसपास टेंशन है उसको कम किया जाए। शायद पाकिस्तान के अलावा किसी भी देश को ये समझ में आ जाता कि जब उसके सामने भारत के इतना बड़ा देश हो, जब एक डेवलपिंग नेशन हो, तो उस देश के साथ जितने आप रिलेशन को अच्छे बना के रखेंगे तो उतना ही ज़्यादा आपको भी बेनिफिट होगा। लेकिन इतनी सी बात पाकिस्तान को कभी समझ में नहीं आई। और ये कोई पहली बार नहीं है कि पाकिस्तान की तरफ से ये इंटरेस्ट जताया गया है कि वो भारत के साथ दोबारा व्यापार को शुरू करना चाहते हैं, क्योंकि भारत और पाकिस्तान के बीच में जो व्यापार है वो इतना ज़्यादा वैल्यूएबल है नहीं। तो अगर मैं मुंह खोल के बोलूँ तो भारत और पाकिस्तान का अगर आप trade को देखें तो इस trade का कोई खास कीमत भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है। और बीते कुछ सालों में जिस तरीके से हमारा ग्लोबल डोमिनेंस बढ़ा है हर चीज़ में, और जिस तरीके से गवर्नमेंट ऑफ India ने अपने मेक इन India इनिशिएटिव को बढ़ चढ़ के प्रमोट किया है, ये कहीं ना कहीं अगर आप इन सब को देखेंगे तो हमारे लिए कहीं बेनिफिशियल है कि हम पाकिस्तान के साथ व्यापार ही ना करें। और पाकिस्तान वैसे ही एक बैंकरप्ट देश है, वो और भी अगर बैंकरप्ट हो जाएगा तो शायद हमारे लिए ही बेनिफिशियल रहेगा, क्योंकि पाकिस्तान के पास इतने पैसे नहीं है कि वो किसी और देश के साथ व्यापार करे या किसी और देश के साथ वो या किसी और देश से वो सामान को मंगाए, क्योंकि जितना दूर के देश से आप सामान मंगाएंगे उतना ही ज़्यादा आपको ट्रांसपोर्टेशन चार्ज भी पे करना पड़ेगा। उसके बाद पाकिस्तान में 2022 में एक बहुत ही ज़बरदस्त फ्लड आता है, जिस फ्लड में बहुत ही ह्यूज इम्पैक्ट पड़ता है पाकिस्तान के पूरे इकॉनमी को। उसके जितने भी जो डोमेस्टिक सेक्टर्स थे वो सारे के सारे तहस नहस हो जाते हैं। और उसके बाद क्या होता है कि जब आपका देश बैंकरप्ट हो जाता है तो जो भी देश आपके क्लोज हुआ करते थे वो सभी कोई आपका साथ छोड़ के निकल जाता है। बहुत हद तक अभी भी आईएमएफ हो गया या सऊदी अरेबिया हो गया या चाइना हो गया, ये पाकिस्तान को फंड तो कर रहा, लेकिन पाकिस्तान के पास अब कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं है जिस मैकेनिज्म को वो दिखा के वो सऊदी अरेबिया या चाइना के पास जाए और ये कहे कि उसे और लोन चाहिए। तो शायद हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान के द्वारा एक अपना इमेज को सही किया जा रहा है, जहां पे वो ये दिखा रहे हैं कि वो दोबारा से भारत के साथ या अपने पड़ोसी मुल्कों के साथ अपने रिलेशन को अच्छा करें, और शायद उस मुखौटा के तहत वो सऊदी अरेबिया, चाइना या आईएमएफ या यूएस से कुछ लोन वगैरह ले सकें। क्योंकि अगर आप आईएमएफ से अगर आप लोन अप्लाई करते हैं तो एक तो आईएमएफ पाकिस्तान को लोन देगा नहीं, और अगर वो देगा भी तो बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशन को रखेगा। बीते कुछ सालों में चाइना के साथ भी पाकिस्तान के जो रिलेशन है वो अच्छे नहीं है। उसके पीछे का रीजन है कि चाइना के बहुत सारे जो इंजीनियर्स हैं उस पर सुसाइड अटैक्स हुए हैं पाकिस्तान के अंदर। तो ऐसे छोटे बड़े बहुत सारे एग्जाम्पल है जिसको देख के हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान भारत के साथ दोबारा इस trade को शुरू करना चाहता है ताकि वो ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे एक अपना सुंदर सा इमेज दिखा पाए। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.